Welcome back to channel dear student. देखिए, ये प्रैक्टिस सेट नंबर पाँचवा है और प्रैक्टिस ही एकमात्र मूल मंत्र है आपकी सफलता का। और ना सिर्फ यही एग्ज़ाम बल्कि दुनिया के किसी भी क्षेत्र में प्रैक्टिस बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, तो आपको प्रैक्टिस करना बहुत ही ज़रूरी है। इस वीडियो में हम आपको 10 महत्वपूर्ण क्वेश्चन का प्रैक्टिस कराएंगे जो कि इंग्लिश का होगा और बिल्कुल एग्जाम ओरिएंटेड होगा। तो ध्यानपूर्वक देखिएगा इस प्रैक्टिस को और लास्ट में आप कमेंट करके बताएंगे कि आपके कितने क्वेश्चन सही हुए। आप हमारे साथ यहाँ पर सीख सकते हैं कि क्वेश्चंस को कैसे देखा जाता है, नज़रिया क्या होता है, कैसे इसको सॉल्व किया जाता है। यहाँ पर पहला क्वेश्चन है आपके लिए, choose the correct form of the tense for the given sentence. जो है यहाँ पर जो सेंटेंस दिया गया है इसमें करेक्ट फॉर्म ऑफ टेंस भरना है। क्वेश्चन ये है कि I dash with my father last night. अब यहाँ पर कौन सा ऑप्शन सही हो सकता है? अगर आप इसको ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पर लास्ट नाइट की बात की गई है, मतलब कि आखिरी रात, मतलब पिछली जो रात है उसकी बात की गई है। तो जाहिर सी बात है कि पास्ट की बात है, चूँकि लास्ट नाइट है तो बीत गया, पास्ट है। तो सिंपल सी बात है, यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी होगा, स्पोक होगा। ठीक है, ये बाकी सब ऑप्शन नहीं होगा, स्पोक होगा। अब देखिए इसका अर्थ क्या निकल के आएगा, I spoke with my father last night, मतलब कि मैंने कल रात अपने पिता से बात की थी। समझ में आ गया? आगे बढ़ते हैं। ठीक इसी प्रकार के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं, बिल्कुल घबराने की ज़रूरत नहीं है। अगर क्वेश्चंस को आप सॉल्व करना समझ जाएंगे, देखने का नज़रिया, तो बहुत आसानी से सॉल्व कर पाएंगे। अगला है कि the old man had dash heart attack this morning. अब यहाँ पर आपको बताना है कि कौन सा सही होगा। देखिए ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, एन अदर। क्यों सर? क्योंकि बात यह है कि कह रहा है कि बूढ़े आदमी को आज सुबह एक और हार्ट अटैक आया। ठीक है, एन अदर मतलब एक और हार्ट अटैक। देखिए एक बच्चे ने कमेंट किया था पिछली वीडियो में जो प्रैक्टिस वाला था कि सर आप बहुत धीरे धीरे बताते हैं। धीरे धीरे बताने का मेरा उद्देश्य ये है कि जितने भी बच्चे हैं सबको चीज़ें समझ में आए, क्योंकि सभी का लेवल एक जैसा नहीं है। ठीक है, मेरा मोटिव यही है कि आप सभी को लेकर के चलना है, सभी बच्चों को। क्वेश्चन ये है कि यहाँ पर बेस्ट एक्सप्रेसेस सब्स्टिट्यूट यहाँ पर लिखा हुआ है, इसका मतलब कि आप सिंपली समझ सकते हैं कि वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन से क्वेश्चन है। यहाँ पर सीधे सीधे लिखा हुआ है कि a person who wastes his money on luxury, मतलब कि वह व्यक्ति जो विलास पर अपना पैसा खर्च करता है। विलास मतलब भोग विलास जो होता है ना, जो फालतू में करते हैं सब।
इसको सिंपली बोलते हैं एक्स्ट्रावेगेंट, ऑप्शन सी सही होगा। और देखिए आपको मैं बता दूँ कि ये क्वेश्चन एक से अधिक बार आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है, तो आप पेन उठाइए और इसको लिख डालिए। मैं गारंटी देता हूँ कि ये क्वेश्चन आने की बहुत ज़्यादा संभावना है, क्योंकि कई बार आ चुका है। एक्स्ट्रावेगेंट वर्ड याद रखेंगे। एक्स्ट्रावेगेंट का मतलब होता है फिजूल खर्ची, मतलब कि उस चीज़ की आपको ज़रूरत नहीं है फिर भी आप खरीदें, मतलब उससे के बिना भी आपका काम चल सकता है, लेकिन फिर भी आप उसको खरीद रहे हैं, दैट मीन्स फिजूल खर्ची। ठीक है, बात समझ में आ रही है ना। देखिए बाकी का अगर ऑप्शन आप कहेंगे कि सर समझा दीजिए, तो लग्जरियंट लिखा हुआ है। लग्जरियंट का मतलब होता है वही विलासी सुख भोगी वाली चीज़ें जो है। और स्टिंजी लिखा हुआ है जिसका मतलब होता है माइजर, मतलब कंजूस, और लग्जरियस का मतलब शान और शौकत। ठीक है, इसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो वर्ड है वो एक्स्ट्रावेगेंट, जो कि सही है और जिसका मतलब होता है फिजूल खर्च, याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखने में तो बहुत भारी भरकम लग रहा है, लेकिन क्वेश्चन बहुत सिंपल है। यहाँ पर बेस्ट सब्सक्राइब यहाँ पर ईडियम बताना है आपको, ठीक है। अब देखिए ध्यान से समझिएगा, आपके एग्जाम में जैसे यहाँ पर सेंटेंस के साथ ईडियम दिया हुआ है हाईलाइट करके और इसका मीनिंग पूछा है, तो आपके एग्जाम में ये सेंटेंस नहीं देता है, डायरेक्ट ईडियम ही देता है। तो आइए बात करते हैं डायरेक्ट ईडियम पर, ठीक है। ये है आपके सामने, इसमें लिखा हुआ है कि बर्ड्स आई व्यू, ठीक है, इसी का आपको मीनिंग बताना है और आपके एग्जाम में डायरेक्टली पूछता है, मतलब ये फालतू के क्वेश्चंस उसमें नहीं ऐड करता, ये बड़े लेवल के एग्जाम में होता है, ठीक है। बर्ड्स आई व्यू, इसका मतलब होता है डियर स्टूडेंट, इसका मतलब होता है ना किसी भी परिस्थिति को बड़े अच्छे से देख पाना, मतलब एक जनरल व्यू जिसको बोलते हैं। तो यहाँ पर आपके सामने ऑप्शन सी से हो जाएगा general view, option C is right here, bird's eye view का मतलब जनरल, अ जनरल व्यू। आगे बढ़ते हैं, अगला जो आपके सामने क्वेश्चन है इसमें लिखा हुआ है ना बेस्ट एक्सप्रेसेस मीनिंग का मतलब यहाँ पर साइनोनिम आपको बताना है, ठीक है। वर्ड आपके सामने है अटर्नल। एटर्नल का मतलब होता है शाश्वत, अनादि, अविनाशी, जीवंत। जैसे कि महादेव है ना हमारे यहाँ भोलेनाथ, उनको शाश्वत बोलते हैं, अनादि, ठीक है, अविनाशी जिसको जीवंत बोलते हैं, उस सेंस में कि मतलब ये कभी न मरने वाला टाइप का सेंस, ठीक है, शाश्वत जिसको बोलते हैं ना। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा परपेचुअल, यहाँ पर आर साइलेंट होगा, परपेचुअल या परपेचुअल भी बोलते हैं लोग। तो यहाँ पर ऑप्शन डी होगा जिसका मतलब शाश्वत होता है, है ना। अगर बाकी के कहेंगे ऑप्शन तो हम समझाएंगे। यहाँ पर पहला जो ऑप्शन ए लिखा हुआ है इन नंबरेबल, जिसका मतलब होता है असंख्य या अनगिनत। देखिए असंख्य और अनादि में अंतर है, असंख्य या शाश्वत में भी अंतर है, ठीक है। तो इसका जो मतलब है वो शाश्वत से है, बाकी इसका मतलब जो है अनंत यानी कि अनगिनत जो है असंख्य जिसको बोलते हैं। अनमेजरेबल लिखा हुआ है ऑप्शन बी में, जिसका मतलब होता है असंदिग्ध जिसको बोलते हैं, असंदिग्ध। बाकी ऑप्शन सी अगर समझने की कोशिश करेंगे तो प्रोलॉग्ड लिखा हुआ है, जिसका मतलब होता है लंबा यानी कि दीर्घकालीन, ठीक है। अगला देखिए जो क्वेश्चन है आपके लिए बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। मेक माने क्या होता है? बनाना होता है। इसका अपोजिट आपको बताना है तो इसका उल्टा हो जाएगा ब्रेक, मेक का उल्टा ब्रेक, ठीक है। इसका एंटोनिम हो जाएगा, जिसको डैमेज भी बोल सकते हैं। अगर ब्रेक की जगह डैमेज रहता है तो वही सही होता है। डैमेज मतलब भी ब्रेक होता है, ब्रेक मतलब तोड़ना होता है, मेक मतलब बनाना होता है। बाकी के ऑप्शन सर समझा दीजिए। चलिए ठीक है, ऑप्शन ए देख लेते हैं। लिबरेट लिखा हुआ है, जिसका मतलब होता है मुक्त करना या कि फिर आज़ाद करना। बाकी ऑप्शन आप अगर सी देखेंगे यहाँ पर तो देखने में तो काफ़ी बड़ा लग रहा है, लेकिन लिखा हुआ है ईमानसिपेट, जिसका मतलब होता है स्वतंत्र करना या कि फिर बंधन मुक्त करना। ऑप्शन डी देखते हैं, बाइंड लिखा हुआ है, जिसका मतलब होता है बांध या कि फिर बांधना। आइए देखते हैं अगले क्वेश्चन को। डियर स्टूडेंट, यहाँ पर अगला क्वेश्चन आपके सामने है और क्वेश्चन है डायरेक्ट इनडायरेक्ट से, यानी कि नरेशन से क्वेश्चन है और लिखा हुआ है कि the holy prophet said comma inverted comma God helps those who help others. अब आपको बताना है कि इसमें कौन सा सही होगा ऑप्शन। हम बिल्कुल आराम से आपको समझाएंगे चीज़ें, आपको बहुत आसानी से समझने आने लगी। जैसे ही आप हमारे साथ दो चार प्रैक्टिस सेट सॉल्व करेंगे ना, आपको प्रैक्टिस सेट सॉल्व करने का नज़रिया बदल जाएगा और चीज़ें बिल्कुल आसान हो जाएंगी। देखिए इस प्रकार के क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए डियर स्टूडेंट एक बात का ध्यान देंगे यहाँ पर कि जो कामा इन्वर्टेड कामा के अंदर जो बात कही गई है, यानी कि God helps those who help others, तो ये जो बात कही गई है ये यूनिवर्सल ट्रूथ है। सर यूनिवर्सल ट्रूथ क्या होता है? यूनिवर्सल ट्रूथ का मतलब कि सार्वभौमिक सत्य, जो कि हमेशा सत्य होता है, वो यहाँ भी सत्य रहेगा और अमेरिका में भी सत्य रहेगा, जापान में भी सत्य रहेगा, मतलब यूनिवर्स में वो सत्य रहेगा, यूनिवर्सल ट्रूथ जिसको बोलते हैं, ठीक। तो गॉड हेल्प्स those मतलब भगवान उनकी मदद करता है जो दूसरों की मदद करते हैं। तो भाई बात तो सही है। तो जब बात सही है तो इस प्रकार के सेंटेंस में जब कामा इन्वर्टेड कामा के अंतर्गत रहता है तो इस प्रकार के जो सेंटेंस होते हैं उसमें टेंस में कोई भी परिवर्तन नहीं किया जाता है, ठीक है। तो उसको एज it is लिख देते हैं, टेंस में कोई परिवर्तन नहीं करते। तो लिखा हुआ है कि the Holi prophet, तो देखते हैं ऑप्शन ए को देखेंगे, the holy prophet said that the God help, यहाँ पे हेल्प्ड हो गया तो ये गलत हो जाएगा। ऑप्शन बी देखते हैं कि the holy prophet said, said को सैड ही रखेंगे, कामा इन्वर्टेड कामा की जगह that God helps those who help others, यही सही है, ऑप्शन बी सही है। बाकी में आप देख रहे हैं कि, अ, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ गलत है। The holy prophet said that, uh, God help People who help, help people यहाँ पर आ गया, तो ये सी भी गलत है। बाकी देख सकते हैं कि यहाँ पर इसमें भी पीपल शामिल कर दिया है, तो बाकी के ऑप्शन गलत हैं, ऑप्शन बी बिल्कुल सही है। यूनिवर्सल ट्रूथ होता है तो एज it is question को लिख देते हैं, ठीक है। बातें समझ में आ रही है ना, तो एक बार कमेंट करके बता दीजिए, आपके कमेंट से ही तो हमें पता चलता है कि हम आपको समझा पा रहे हैं और मेरी कोशिश आप तक पहुँच रही है। अगला क्वेश्चन है कि पैसिव वॉइस से है, लिखा हुआ है कि I saw the master conducting the orchestra. Orchestra, जी हाँ, एक बहुत ही खूबसूरत वर्ड यहाँ पर आपके लिए, इसको याद कर लीजिएगा। लिखा हुआ है ऑर्केस्ट्रा और इसकी स्पेलिंग कई बार पूछी जा चुकी है आपके एग्जाम में। ऑर्केस्ट्रा जिसको बोलते हैं ना हम लोग के यहाँ जो ऑर्केस्ट्रा होता है, उसकी स्पेलिंग देखिएगा क्या है, O R C H E S T R A, orchestra लिखा जाता है लेकिन पढ़ा जाता है ऑर्केस्ट्रा। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको स्पेलिंग वाले सेक्शन में आप लिख लीजिएगा। जब इसकी पैसिव वॉइस बनाने की बात करेंगे हम तो यहाँ पर ध्यान देंगे कि आई सा तो सिंपली रह जाएगा। अब देखिए कंडक्टिंग द ऑर्केस्ट्रा, तो ये इसको द ऑर्केस्ट्रा को सब्जेक्ट बनाएंगे, ठीक है। तो आई सा तो ठीक है, यहाँ पर ऑप्शन बी एक्चुअली में सही है, यहाँ पर देख सकते हैं the orchestra लिखा हुआ है। अब ये चूंकि I N G form में है तो बीइंग करेंगे और पैसिव वॉइस में आपको पता है कि थर्ड फॉर्म लगता है कंडक्टेड बाय the master, इसको the master को सब्जेक्ट टू ऑब्जेक्ट ले जाएंगे, तो ऑप्शन बी बिल्कुल सही हो जाएगा, I saw the orchestra being conducted by the master. ठीक है, बिल्कुल आसान है, कहीं से कोई डाउट नहीं होना चाहिए। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। अगला देखिए फाइंड द एरर से आपके सामने है। क्वेश्चन है कि the officer asked the recruit which district he came from. अब आपको बताना है कि इसमें किस पार्ट में एरर है, थोड़ा सा वक्त ले लीजिए, समझ लीजिए। देखिए यहाँ पर जो है ना वो किसी भी पार्ट में एरर नहीं है, तो ऑप्शन डी पर क्लिक करेंगे, ठीक है, नो एरर इस क्वेश्चन में। क्यों सर? सिंपल सी बात है, the officer asked the recruit, यहाँ तक कोई गलती नहीं लग रही है। Which district, इसमें भी कोई एरर नहीं है। ही केम फ्रॉम, यहाँ भी कोई एरर नहीं है। कह रहा है कि अधिकारी ने रिक्रूट से पूछा कि वह किस जिले से आया है, तो इसमें कोई भी गलती नहीं है, ठीक है, no error in this question, option D is right here. अगले की तरफ बढ़ते हैं, अगला इंपॉर्टेंट है यहाँ पर आपके लिए। यहाँ पर बेस्ट सब्स्टिट्यूट बताना है, मतलब कि वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन से। A factory where workers are employed at very low wages, wages का मतलब मजदूरी होता है, for long hours and under poor condition. Poor condition का मतलब ख़राब स्थिति जिसको बोलते हैं। तो ओवरऑल कह रहा है कि एक ऐसा कारखाना जहां श्रमिकों को लंबे समय तक और ख़राब परिस्थितियों में बहुत कम मजदूरी पर नियुक्त किया जाता है, बहुत ही कम मजदूरी पर रखा जाता है, कंडीशंस बहुत ख़राब होती हैं, तो ऐसी जगह को क्या बोलते हैं?
ऐसी जगह को बोलते हैं डियर स्टूडेंट यहाँ पर स्वेट शॉप। स्वेट शॉप यानी कि शोषण करने वाली जो दुकान होती है, ऐसी दुकान जहाँ पर लोगों का शोषण होता है या ऐसा कारखाना जहाँ पर लोगों का शोषण होता है, उसको स्वेट शॉप बोलते हैं। जैसे एक, एक ऐसा दुकान भी हो सकता है जहाँ पर जो छोटे-छोटे बच्चे काम करते हैं ना, लेबर जो करते हैं वहाँ पर काम छोटे-छोटे बच्चे करते हैं, तो चाइल्ड लेबर जिसको बोलते हैं, तो वो क्या करते हैं कि उनसे ज़्यादातर काम करवाते हैं, बदसलूकी करते हैं और उतना पैसा नहीं देते हैं, कम वेजेस पर रखे जाते हैं। That means ऐसी जगहों को बोलते हैं स्वेट शॉप। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट वर्ड है, इसको लिख लेंगे, ठीक है। आज के लिए इतने आपके इम्पोर्टेंट जो है कि हमने प्रैक्टिस कराया आपको, उम्मीद है कि जो हमने प्रैक्टिस कराया आपको सभी क्वेश्चन समझ में आए होंगे। बाकी अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा, वीडियो को लाइक कीजिए। आप Telegram पर हमें फ्री में फॉलो कर सकते हैं, फ्री में क्विज सॉल्व कर सकते हैं। देखिए आपके लिए जितनी भी कोशिशें की जा रही है हमारी तरफ से हम कर रहे हैं, चूँकि आपको पता है कि सारी चीज़ें अकेले करना होता है तो काफ़ी मेहनत लगती है चीज़ों को करने में। आप इसमें सहायता कीजिए, सहायता में यही करना है कि आपके लिए किया जा रहा है तो आप उसका लाभ लीजिए, ठीक है। पॉजिटिव रिजल्ट दिखाइए, सिलेक्शन लीजिए और खुश रहिए ज़िंदगी में। मिलेंगे फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।